दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज मंथन के साथ मैं उर्मिलेश। इस वक्त इंतजार हो रहा है, सभी इंतजार कर रहे हैं कि आखिर कल जब ईवीएम मशीनें खुलेंगी उनमें क्या निकलेगा, क्या वाकई एग्जिट पोल के जो अनाउंसमेंट्स हैं क्या वो सही निकलेंगे, या जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज दावे कर रही हैं, उनके नेता जो दावे कर रहे हैं वो सही निकलेंगे। इस बीच में तेलंगाना को लेकर ज़्यादातर, चूंकि तेलंगाना की बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि राजस्थान, madhya pradesh, chhattisgarh, इनके सारे के सारे एग्जिट पोल पहले ही आ गए थे। तेलंगाना का आने में थोड़ा वक्त लगा क्योंकि तेलंगाना का रिजल्ट, आ, मतदान जो है 30 तारीख को हुआ, तो 2-3 कंपनियों ने एग्जिट पोल के अपने आंकड़े दे दिए थे, लेकिन जो कुछ महत्वपूर्ण अपने को मानने वाली कंपनियां हैं जो मानती हैं कि उनका सबसे ज़्यादा एथेंटिक होता है, प्रामाणिक होता है, उनका नतीजा बाद में आया है। तो उसमें कुछ लोगों ने ये माना है, मैं कंपनियों का नाम क्या लूँ, लेकिन उन कंपनियों ने माना है कि तेलंगाना में कांग्रेस को 65 से 70 सीटें मिल रही हैं, जबकि बीआरएस को 35 से 40 सीटें मिल रही हैं। लेकिन दोस्तों ये तो संख्या की बात हुई, असल कहानी आज की जो है वो ये है कि इस वक्त जो प्रमुख विपक्षी पार्टी कांग्रेस है, जहां-जहां चुनाव में उसका स्टेक है, यानी जहां-जहां वो चुनाव लड़ रही है और जहां-जहां उसका मुकाबला देश की सबसे शक्तिशाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी से है, और जिन राज्यों में ज्यादा का फर्क नजर नहीं आ रहा है एग्जिट पोल में, यानी किसकी सरकार बनेगी, कौन आगे बढ़ जाएगा, कौन पीछे रह जाएगा, मामूली फर्क जहां पर दिखाई दे रहा है, सिंपल मेजॉरिटी भी अगर आ रही है, आती नजर आ रही है, या उनको अंदाज है कि उनकी पार्टी की सिंपल मेजॉरिटी आ जाएगी, लेकिन बहुत ज्यादा का फर्क नहीं रहेगा, तो ये सारे के सारे राज्यों में जो कांग्रेस पार्टी है वो इस डर से कि फिर कोई operation lotus madhya pradesh जैसा न हो जाए, जो जाहिर है चुनाव के तत्काल बाद तो नहीं हुआ था, चुनाव हुआ था 2018 में पिछला madhya pradesh का, और operation lotus जो हुआ था 2020 में हुआ था, और कमलनाथ की बीज कांग्रेस सरकार चली गई थी। फिर शिवराज सिंह चौहान की अगुवाई में भारतीय जनता पार्टी की सरकार madhya pradesh में आ गई, और जो आज तक है, चुनाव में एक तरफ भाजपा दूसरी तरफ कांग्रेस है। अनुमान लगाया जा रहा है कि कांटे का मुकाबला है, लेकिन एक एग्जिट पोल बता रहा है कि madhya pradesh में BJP बहुत आगे निकल चुकी है। सही क्या है कल पता चल जाएगा, उस पर कोई भविष्यवाणी नहीं। वैसे भी मैं भविष्यवाणियों में यकीन नहीं करता। लेकिन दोस्तों, दिलचस्प कहानी यह है कि इस वक्त कांग्रेस का सारा जो समय, कांग्रेस के नेताओं का, टॉप लीडरशिप का, और सारी ऊर्जा इस बात पर खर्च हो रही है कि अपने जीते हुए कल जो जीत कर घोषित होंगे जीते विधायक, उनकी सुरक्षा कैसे की जाए, वो किसी और दल के संपर्क में न आ जाएं, कोई ऑपरेशन दल बदल न हो जाए। मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, ऑपरेशन दल बदल न हो जाए, कोई और घपला घोटाला न हो जाए, पॉलिटिकल घपला घोटाला। इसलिए वो अभी से अपने अपने विधायकों के रहने ठहरने की जगह तय कर रहे हैं। कई राज्यों में, अब जैसे मैं <clears throat> मैं जानता हूं कि आ, आ, मुझे सूचना है, कई अखबारों में भी पढ़ा, वेबसाइटों में भी पढ़ा, फोन पर मैंने लोगों से बातचीत की तो पता चला कि कुछ जगहों पर तो होटल और रिजॉर्ट तय कर दिए गए हैं, कुछ जगहों पर टेंट का इंतजाम किया जा रहा है, कुछ जगहों पर बड़े-बड़े फाइव स्टार होटल बुक कराए जा रहे हैं। इसके लिए लोग बता रहे हैं, आज अखबारों में भी है और कांग्रेस ने डिनाई नहीं किया है। जो DK Sivakumar हैं, deputy chief minister Karnataka, Congress के बहुत ही जुझारू और गतिशील नेता, और वो मास्टर माने जाते हैं अपनी पार्टी के विधायकों की रक्षा का, कि वो ऑपरेशन दल बदल के किसी आंधी किसी झंझावात से अपने विधायकों को बचा लेते हैं, ऐसा देखा गया है। तो शिव कुमार को कांग्रेस पार्टी ने तेलंगाना में लगाया है। अब तेलंगाना में अगर जीत का अंतर बहुत ज्यादा है, जैसा प्रेडिक्शन कह रहा है, तो फिर डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन लोग कहते हैं ना कि अगर एक बार जीभ जल जाए तो मट्ठे को भी फूंक फूंक कर लोग पीने लगते हैं। तो वही हाल है कांग्रेस के साथ हुआ है ऐसा, कभी गोवा में हुआ, कभी मणिपुर में हुआ, कभी madhya pradesh में हुआ। इसलिए पार्टी इस बार सब कुछ पहले से तैयारी के साथ कर रही है और बताया जाता है कि हैदराबाद के लिए डी शिवकुमार को कह दिया गया है कि आप जाकर वहां पर कैंप कीजिए। हो सकता है कि जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो वो पहुंच चुके हों, भले ही नतीजे कल आने हैं। तो उन विधायकों को कहां ले जाया जाएगा? तेलंगाना के जीते हुए कांग्रेस विधायकों को रेवंत रेड्डी के नेतृत्व में कहां वो जाएंगे? इसका नक्शा डी शिवकुमार के अलावा और किसी के पास नहीं है। या तो मल्लिकार्जुन खड़गे या राहुल गांधी के पास होगा या DK Sivakumar के पास होगा। तो रिजॉर्ट, <clears throat> होटल या टेंट कहां वो जाएंगे, कहां शरण लेंगे, इसकी पूरी योजना बनाई जा रही है। और दोस्तों, इसी तरह से छत्तीसगढ़ के जो विधायक हैं जो जीत कराएंगे कल, उनको कहा गया है कि कोई क्रिकेट मैच होने वाला है रायपुर में, तो उसके लिए पता चला है कि Kumari Shailja ने, जो प्रभारी हैं कांग्रेस की छत्तीसगढ़ में, और भूपेश बघेल जो मुख्यमंत्री हैं, इन लोगों ने मिलकर अपने जीते हुए विधायकों को कल आमंत्रित किया है कि भाई वो क्रिकेट मैच वगैरह देखें और फिर उनका इंतजाम हो जाएगा। ऐसा अखबारों में भी है और अन्य जगहों से भी ये सूचना आ रही है। ठीक इसी तरह से madhya pradesh के बारे में भी तैयारी है। रणदीप सिंह सुरजेवाला सुना है कि केरल में थे, वो कोई स्वास्थ्य लाभ कर रहे थे, वहां से उनको बुला लिया गया है और जाहिर है तो आना ही था मतगणना के साथी, तो वो आ गए हैं और वो madhya pradesh का भी कारोबार का, काम देख रहे हैं। कमलनाथ, दिग्विजय दो दिग्गज है ही हैं। अब उन दिग्गजों ने चुनाव में कैसा परफॉर्म किया है, मैनेजमेंट उनका कैसा रहा है, ये देखने को मिलेगा। लेकिन विधायकों के बचाने की कोशिश जबरदस्त इस बार की जा रही है कांग्रेस पार्टी द्वारा, जो पहले इतनी इस कदर कभी नहीं की गई थी। और दोस्तों एक और बात जो बहुत दिलचस्प है कि एग्जिट पोल कराने वाली जो कंपनियां हैं, कंपनी ही कहेंगे क्योंकि जो पोलस्टर हैं ये जर्नलिस्ट आमतौर पे इनमें ज़्यादातर में नहीं है, ये दरअसल प्रोफेशनल आप कह सकते हैं, एक खास ढंग के प्रोफेशनल्स हैं। इनके जो दावे हैं वो अपने अपने एग्जिट पोल के पक्ष में हैं, लेकिन इतना ह्यूज गैप है, इतनी, इतना डाइवर्स है इसके, इसके, इसके आंकड़े कि ये समझना बड़ा कठिन है कि वैज्ञानिक कौन है, अवैज्ञानिक कौन है, मनोगत कौन है और कौन किसी योजना या चालबाजी या चालाकी के तहत है। बहुत लोग तो ये भी कहने लगे हैं कि कुछ पोलस्टर जो हैं बाकायदे कुछ राजनीतिक दलों से मिलकर इस तरह के आंकड़े देते हैं जिससे उनको अपनी जीत सुनिश्चित करने में अगर कोई तिकड़म करना है, चाहे वो मतगणना के दौरान हो या अदरवाइज, उसके लिए स्पेस बन जाए, उसके लिए जगह बन जाए, उसके लिए लोगों को कन्विंस करने का एक दायरा तैयार हो जाए। तो ये भी चल रहा है। तो अब मजे की बात यह है कि कल क्या होगा और कल जीते हुए विधायकों पर डोरे कौन कितना डालेगा, या नतीजा इस प्रकार होगा कि कोई ऑपरेशन होने की कोई जरूरत ही ना करे, यानी क्लियर कट प्रचंड बहुमत मिल जाए लोगों को, लेकिन ऐसा होता नहीं दिख रहा है। ज्यादातर जो राज्य हैं, एक राज्य की तो गिनती कल हो ही नहीं रही है मिजोरम की, वो 4 तारीख को होगी, लेकिन जो 5 में 4 राज्य हैं जिनकी गिनती कल होनी है, उसमें अगर देखा जाए तेलंगाना का, तो तेलंगाना के प्रिडिक्शन ऐसे आ रहे हैं जहां बिल्कुल कन्विंसिंग विक्ट्री का ऐलान किया जा रहा है कांग्रेस के लिए, ज्यादातर पोलस्टर्स का जो आंकड़ा है। सिर्फ एक पोलस्टर ने madhya pradesh में BJP को प्रचंड बहुमत दिया है।
लेकिन ज़्यादातर जो पोलस्टर हैं वो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस कोई आगे बता रहा है, कोई BJP को थोड़ा सा आगे बता रहा है। तो ऐसे में बहुत दिलचस्प होगा ये देखना कि नतीजा जो आता है उसके बाद क्या खेल शुरू होता है। कुछ एक रीजनल पार्टी हैं छोटी छोटी, जैसे राजस्थान में आदिवासी पार्टी है। अब ये जो आदिवासी पार्टी है वहाँ की, उसके संभावित है एग्जिट पोल में भी संभवतः इस तरह के कई जगह शो किया गया है कि दो विधायक उसके जीत सकते हैं चुनाव। तो अब इनके नेता ने पहले ही कह दिया है कि वो जो आदिवासी हितों की रखवाली का दावा करेगा या आश्वासन देगा ठोस, उनकी पार्टी उसको ही समर्थन देगी। तो एक प्रिंसिपल स्टैंड अपना उन्होंने सा, साफ किया है। लेकिन बहुत सारे निर्दलीय जिनका कोई एक प्रिंसिपल स्टैंड नहीं होता है कई बार, वो आमतौर पे तात्कालिक फैसला करते हैं कि किसको समर्थन देना है किसको नहीं देना है, और उसके उनके अपने कारण होते हैं, उन कारणों पर मैं नहीं जाऊंगा। लेकिन उनसे जाहिर है जो ताकतवर दल हैं उनसे समर्थन लेने में वो सक्षम हो जाते हैं, समर्थ हो जाते हैं। तो इन्हीं कारणों से आज रात बहुत संगीन होगी, बहुत ही संगीन होगी। कई बार लोग कहते हैं कि चुनाव के एक दिन पहले और मतगणना के एक दिन पहले की रात ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ता है आज के दौर में नेताओं को। तो रिजॉर्ट, होटल, टेंट और उनकी तैयारी और प्लस किसी भी तरह के ऑपरेशन से अपने विधायकों को बचाना, ये बड़ी जिम्मेदारी है जो आज की रात और आगे कई दिनों तक राजनीतिक दलों को अपने तय करनी पड़ेगी और देखना होगा कि कल क्या निकलता है। तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।